Hello everyone, hi, welcome back to my channel. So ये डे है फ्राइडे या सैटरडे का है। तो मम्मी ने मुझे कहा था कि अब सात आठ दिन हो गए हैं तो सिर धो लेना और मेहंदी लगा लेना। तो फिर मैं मेहंदी लगाने वाली थी, एक दो दिन तो मैंने इग्नोर कर दिया था। फिर जैसे ही मैं दिन में मेहंदी लगाने बैठी तो कोमल मैम आ गए थे और उनके साथ मनीषा भी आ गई थी। तो फिर मनीषा ने कहा कि मैं लगा देती हूँ। तो मेरे से बहुत ज़्यादा देर बैठा नहीं भी नहीं जाता और मनीषा को भी लेट हो रहा था, तो इस वजह से फिर आगे बस छोटे छोटे से ये फूल बना दिए थे। क्योंकि मुझे बैक पेन की अभी प्रॉब्लम है तो मैं बहुत ज़्यादा देर ऐसे नहीं बैठ सकती। तो फिर मनीषा ने बना दिए थे और थोड़ी अच्छी भी लगती है वैसे मैं नॉर्मल वैसे मेहंदी लगा लेती। ये Sunday का दिन है तो यहाँ पे MEHAI अपनी बुक्स दिखा रही है, इसमें स्टोरीज़ है, राइम है, तो बस वो दिखा रही है। अभी छुट्टियाँ चल रही है इसकी तो ये ऐसे ही टाइम पास करती रहती है। और इसका कल सिर धुलाया था लेकिन अभी तक मैंने तेल नहीं लगाया है, मुझे तेल भी लगाना है थोड़ा हाथ वगैरह में। अभी इतनी हिम्मत नहीं है ना, थोड़ी देर में थकान हो जाती है, तो आज मैंने सोचा इसके तेल लगाने का। तो बस यहाँ पे वो अपनी स्टोरी की बातें बातें बता रही थी मुझे कि मैंने ऐसे ऐसे स्टोरी है मैंने पढ़ी है। और मॉर्निंग का टाइम है, आज हम लोग लेट ही उठे थे सब क्योंकि Sunday था इस वजह से। तो अभी ऑलमोस्ट दस बज रहे थे। तो उठते ही सबसे पहले इन्होंने एज़ यूजुअल मेरे लिए अजवाइन बनाई और साथ में दूध। और अब अजवाइन मेरी सिर्फ दो दिन की और है, मतलब आज, और अब मुझे सिर्फ कल कल और खाना है। तो बस मैं अजवाइन खा रही थी। और इसके बाद में काम करना था बहुत सारा, तो मैं तो रेस्ट पे थी, मैंने तो कुछ नहीं किया था। Sunday था तो पूरे घर की सफाई करनी थी। वैसे तो ये सफाई इग्नोर भी कर देते, बट अभी मोस्टली ये होता है ना कि अगर ये नहीं करेंगे और घर गंदा हुआ तो क्या पता मैं नहीं करने लग जाऊँ, इस वजह से फिर ये Sunday को अच्छे से झाड़ू पोछा साफ़ सफाई कर देते हैं। और Sunday था तो आराम से रेस्ट करके ये उठे थे। और यहाँ मेरे को दूध वगैरह दिखा रहे थे कि मलाई के साथ ही पिला देता हूँ, तो मुझे, मैं पीती नहीं हूँ दूध, मैंने अभी पीने लगी हूँ, मैं दूध वगैरह नहीं पीती हूँ, मुझे नहीं अच्छा लगता है। तो बट अभी तो वही है कि मजबूरी है पीना। तो बस मैं पहले ये खा लेती हूँ अजवाइन, और तब तक वो दूध ले आएंगे, फिर मैं दूध पी लूँगी। और अभी आपको मेरे दोनों हाथों में दिख रही होगी ना अलग अलग चूड़ियाँ, तो ये वो उस टाइम जब मेरे कैनुला लगाया था ना हाथ में, तो उस टाइम इस हाथ की जो चूड़ियाँ थी वो उन्होंने उतरवा दी थी। फिर दो दिन तो मेरे दर्द था हाथ में, तो मैंने आ, कुछ पहना करा नहीं था। फिर लास्ट के अंदर मैंने दूसरे वाले हाथ से ही निकाल के और इस हाथ के अंदर पहन ली थी चूड़ी। तो मैं आज नहाने धोने के बाद में इसको भी चेंज करूँगी। और आराम से उठे हैं तो आज पूरा दिन बस यही है कि घर पे खाएंगे पिएंगे और रेस्ट करेंगे, ये काम वगैरह करेंगे। और जब से ना मेरी दवाइयाँ वगैरह ख़त्म हुई ना, स्टार्टिंग में मेरी चार पाँच दिन की मेडिसिन दी थी उन्होंने, उसमें मल्टीविटामिन्स भी थे और भी पेन किलर वगैरह थे शायद, तो उनसे उस टाइम तो मुझे नहीं पता चला, लेकिन अब मेरे जो पहले मुझे था कि राइट हैंड साइड ही मेरे इंजेक्शन लगा है, लेकिन अब लेफ़्ट साइड भी लगा है, मुझे अब पता लग रहा है कि लेफ़्ट साइड भी है, तो मेरे को पेन होता है क्योंकि उस पर सिस्ट सी बन गई है पूरी, तो जो गांठ है उससे मेरे को पेन होता है, उस वजह से मेरी नींद भी रात को पूरी नहीं हुई थी और ज़्यादा देर बैठ नहीं सकती, तो बस मैं अजवाइन खा के लेट गई थी। तो इतने में ही ये मेरा दूध ले आए थे और MEHAI ke liye चाय ले आए थे। अभी सब कुछ है ना बेड पे ही चल रहा है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता अब बेड पे, मतलब पहले खाते थे पीते थे तब आदत थी, अब हम लोग खाते पीते नहीं है ना बेड पे, तो अब मेरी बिल्कुल भी हैबिट नहीं है और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता बेड पे। और ये जब भी मेरे लिए कुछ भी बना के लेके आता है ना, तो पहले टेस्ट करवाने के बाद में, मतलब दूध में भी मेरे को डेली पूछते हैं चीनी कम नहीं है, चीनी ज़्यादा नहीं है, तो मतलब हर चीज़ परफेक्ट में उनको लगता है कि कुछ कमी नहीं रहनी चाहिए, सारा सही मिलना चाहिए। तो अगर मैं थोड़ा सा भी कहती हूँ ना कि नहीं कम ज़्यादा है, वैसे तो ये अच्छा ही बना के लेके आते हैं। और लेडीज़ का मोस्टली ये होता है ना कि जो जैसा भी दे दे बना के खा लेती हैं पी लेती हैं, मतलब खुद को कुछ नहीं बनाना पड़े, कोई दूसरा बना के दे रहा है। तो लेडीज़ को इस चीज़ की रिस्पेक्ट होती है क्योंकि वो खुद बनाती हैं लोगों के लिए, दूसरों के लिए, मतलब फैमिली के लिए, और उनको अगर ये रिस्पेक्ट मिलती है कि कोई उन्हें बना के देता है तो उनको वैसे ही बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे MEHAI आज Sunday था तो वैसे भी अभी छुट्टियाँ हैं तो वो फ़ोन वोन देख लेती है, लेकिन हम उसको दिन में मैं ना वाईफाई कम देती हूँ, देती नहीं, उसके पापा ही देते हैं। तो फिर वो मुझे भी आज उसके पापा ने वाईफाई दे रखा था तो मुझे दिखा रही थी फ़ोन में कि आप देखो मैं ये देखती हूँ वो देखती हूँ, तो मैं उसको मना कर रही थी कि मुझे नहीं देखना। और यहाँ पे ये मुझसे कुछ ना कुछ बताते रहते हैं, मतलब पूरे दिन में ऐसा होता है ना कि ऑफिस में भी बहुत सी बातें होती है, क्लाइंट वगैरह से बातें होती है, तो कुछ ना कुछ मुझे बताते रहते हैं कि ऐसा हुआ, उसने ऐसे बोला। फिर मतलब ऐसा होता है ना कि इनके साथ कुछ होता है तो उस पर ये मेरा ओपिनियन लेते हैं कि अगर मैं वहाँ होती तो मेरे क्या रिएक्शन होते, मैं उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करती, या फिर जब मेरे साथ कुछ भी होता है तो मैं इनको बताती हूँ कि ऐसे ऐसे हुआ था, तो फिर ये अपनी वो बताते हैं कि अगर मैं वहाँ होता तो मैं ऐसे रिएक्ट करता, या उस बात के लिए मेरा ये ओपिनियन है, ये सोच है। तो बस हमारा वही डिस्कशन चल रहा था, आपस में दोनों बातें कर रहे थे और साथ ही में ना आगे की प्लानिंग भी चल रही थी। ये इनको वॉशरूम जाना था और हम कह रहे थे हमें भूख लग रही है, तो इनकी प्लानिंग थी कि आज पहले साफ़ सफाई कर लेता हूँ, खाना बाद में बनाऊँगा, क्योंकि खाने का आज है ना हम लोगों ने सोचा था कि हल्का फुल्का सा बना लेते हैं जिसमें बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगे। क्योंकि लास्ट Sunday को क्या हुआ था कि पहले खाना बनाया, लेट उठे, फिर खाना बनाया तो पूरा दिन ऐसे निकल गया, और फिर लास्ट में सफाई करी तो सफाई में इनको टाइम भी लगता है, तो इस वजह से तो आज इन्होंने पहले झाड़ू लगाई और फिर इधर इन्होंने चावल बना दिए।
सफ़ेद वाइट चावल छौंक दिए थे और साथ में अब ये कुकर धो के और वो लगा देंगे, दाल चढ़ा देंगे और इधर सामने दोनों जो रूम है ना, उसमें इन्होंने पोचा लगा दिया था। तो मतलब ये पैरेलली काम कर रहे थे, थोड़ा सा उधर, थोड़ा सा इधर, क्योंकि आज सिंपल दाल चावल ही बनने थे तो किचन में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना था। तो ये एक बार आके बर्तनों के सर्फ वगैरह लगा के चले गए थे और चावल चढ़ा गए थे और झाड़ू के बाद में फिर इधर पोछा लग गया। तो ये रूम देखो चद्दर है ना, चद्दर मैं ही बिछाती हूँ, क्योंकि जब स्टार्टिंग में जब मैं बिल्कुल भी बेड से नहीं उतर रही थी ना, तब ये झड़का मतलब ऊपर से ही झड़का देते थे, चद्दर हटा के नहीं झड़काते थे। लेकिन अब मैं थोड़ा सा हिलने डुलने लग गई हूँ ना तो चद्दर चद्दर मैं कर देती हूँ और मैं ही हेल्प कर देती है मेरी तकिए वकिए हटाने में तो बस ऐसे हो जाता है। तो अभी ये खाना वाना बना रहे हैं ना, जब तक मैं नहा के आ जाती हूँ, क्योंकि अभी मेरी हैबिट है जल्दी जल्दी नहाने की। और जैसा कि मैंने बताया था ना कि मुझे MEHAI के तेल लगाना था तो बस मैं नहा के आई ना तो मेरे वो <laughs> इंजेक्शन का दर्द है ना वो कंटिन्यूसली है मतलब इस पैर, ये वाला पैर थोड़ा हिलता है तो दूसरे पैर में दर्द हो जाता है, दूसरे में होता है तो इसमें हो जाता है तो बस ऐसा ही चल रहा है। और अभी मैं MEHAI को कंघा लेने के लिए भेजा था मैंने कि मैं लगा देती हूँ तेल। और मैं नहा के आई ना तो पता चला कि MEHAI के पापा MEHAI के लिए दही लेने गए हैं। उसने कहा कि मैं दही चावल खाऊंगी तो इसलिए। और MEHAI के बाल है ना बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब बालों की ग्रोथ है ना ऐसी है कि एक तो ब्राउन है उसके बाल, बालों की क्वालिटी है ना वो थोड़ी पतली भी है तो उलझते बहुत जल्दी है। पता नहीं बाल मुझ पे बिल्कुल भी नहीं गए, मेरे बाल बहुत ज़्यादा काले हैं। मतलब चलो ठीक है अब वाइट तो आ ही गए, लेकिन जो उनकी स्टार्टिंग से जो क्वालिटी थी ना वो बिल्कुल ब्लैक और शाइनी थे, ना बहुत ज़्यादा मोटे ना बहुत ज़्यादा पतले। बट इसके बाल पता नहीं मुझ पे तो नहीं गए हैं। कोई नहीं, अब जो भी है जैसे भी है इन्हीं की केयर करनी है। तो मैं इस तरीके से ना इसके बालों को तीन चार पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ जब अच्छे से तेल लगाती हूँ ना तब, क्योंकि फिर क्या अंदर से जब हम एक ऊपर से तेल लगाते हैं ना तो पता नहीं चलता कि अंदर कौन से स्कैल्प में लगा है कहाँ पे नहीं लगा है। तो मैं इस तरीके से दो तीन पार्ट में डिवाइड करके और फिर तेल लगाती हूँ। तो इसको भी थोड़ा सा क्या थोड़ा उलझते कम है फिर बाल, इसको भी लगता है कि थोड़े थोड़े बाल मैं सुलझाती रहती हूँ ना तो फिर इसे भी लगता है कि उलझते कम है। बालों के मामले में ये बहुत रोती है, मतलब अगर बाल इसको लंबे भी रखने हैं, कटवाने भी नहीं है, और बालों में अगर कंघा डाल दो तो फिर रोना भी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दर्द होता है। इसके पतले हैं तो उलझते हैं ज़्यादा। <clears throat> बस ये। और इसको खुले बाल बहुत पसंद है, लेकिन खुले रख नहीं सकती क्योंकि खुले रखते ही वो उलझ जाते हैं, भले तेल लगा हुआ हो ना तो भी उलझ जाते हैं। और फिर चोटी भी है ना, चोटी भी इसको यूँ है कि एकदम टाइट होनी चाहिए चोटी, तो पहले ये चोटी करके सिंपल पोनी बनवाती है, ऊपर रबड़ डलवा के फिर उसे गुथवा लेती है।
ऐसी ये चोटी करवाती है और एकदम टाइट करवाती है। इसका फॉरहेड लंबा है तो करनी करना चाहिए मतलब थोड़ी लूज़ चोटी करनी चाहिए, लेकिन फिर भी इसको नहीं पसंद आती। और यहाँ पहले ये ना वुडन वाला कॉम ले आई थी तो मैंने इसको चेंज करके लाने के लिए कहा था कॉम, और इतनी देर में इसके पापा आ गए थे दही लेके। तो पीछे से बाप बेटे ने आपस में बातें बातें करी हैं, क्योंकि मैं तो नहाने गई हुई थी। तो फिर ये उसके दही के साथ साथ है ना, इसके Sunday के लिए चिप्स वगैरह और इसके पफ कॉर्न वगैरह वो सब लेके आए थे। साथ में फ्रूटी और मैं डांटू नहीं इन दोनों को तो मेरे लिए भी फिर ये कोल्ड ड्रिंक लेकर आए थे। बट कोल्ड ड्रिंक तो फिर मैंने नहीं पी क्योंकि MEHAI ने जब देख लिया तो पहले फ्रूटी फिर कोल्ड ड्रिंक तो वो नंबर लगाते ही रही और मेरा नंबर भी नहीं आया और मुझे पीनी भी नहीं थी। हाँ ये ना वुडन का कॉम ले आई थी कि मेरे आज बाल इससे बना दो। तो उसे बन नहीं रहे थे, उसके बाल उलझ रहे थे। तो फिर मैंने उसको कहा कि जाके खुद का कॉम लेके आओ, वो वेगा का कॉम यूज़ करती है क्योंकि वो चुभता भी नहीं है और बाल भी इजीली मतलब उससे सॉल्व हो जाते हैं, उलझते नहीं हैं। तो पहले उसे भी नहीं मिला, फिर मैंने उसके पापा को भेजा कि आप ढूंढ लाओ, इसको नहीं मिल रहा है। तो फिर MEHAI के पापा गए तो उनको भी नहीं मिला, वो भी वुडन वाला ही कंघा लेकर आ गए। तो मतलब मोरल ऑफ द स्टोरी है कि मुझे ही फाइनली उठ के जाना पड़ा क्योंकि मैं उठती हूँ, बैठती हूँ तो फिर मेरे को वही वहाँ पे पेन होता है पैर के अंदर। बट क्या करती, मैं लेके आई। और MEHAI के लिए ना मैं शुरू से ही वेगा का कॉम लेके आती हूँ। वेगा के आते तो महंगे हैं, लेकिन वन टाइम इन्वेस्टमेंट जैसा है मतलब स्टार्टिंग में सौ दो सौ रुपये का आएगा, बट सही है वो मतलब ना चुभता है और बालों को इजीली सुलझा भी देता है तो वो सही लगता है। और अगर आपको वेगा का थोड़ा कॉस्टली लगता है ना तो आप बबीता बबीता करके भी आता है, वेगा की कॉपी आता है वो वो भी ट्राई कर सकते हो, उसके भी अच्छे आते हैं, लेकिन उसमें आपको ढूंढना पड़ेगा, उसमें मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है कि आपको इतना अच्छा मिले या फिर थोड़ा वैसा मिल जाए। तो बाकी वेगा का अच्छा है, आपका एक बार थोड़ा सा महंगा लगता है, लेकिन फिर अच्छी चीज़ है और टूटते भी नहीं है बहुत जल्दी सी। और यहाँ पे MEHAI के पापा MEHAI के लिए रेडी कर रहे थे दही चावल, क्योंकि वो अभी दही लेकर आए थे इसके लिए। और वो जो ये खाती है ना दही और उसमें नमक मिर्च, मैं बचपन में ऐसे ही खाती थी और अभी भी ऐसे ही खाती हूँ। तो MEHAI ने मेरे से देखा ना तो वो भी ऐसे ही खाती है, उसको दाल चावल से भी ज़्यादा अच्छे ऐसे लगते हैं दही चावल। तो बस वो बना गए। और जब भी MEHAI के बालों की बारी आती है ना, MEHAI का मुंह ऐसे ही सूजा रहता है। और आज तो उसके पापा भी हैं उसका सपोर्ट लेने के लिए, तो बस वो बिल्कुल ही ऐसे हो रखी है कि मम्मी थोड़ा सा भी बाल खींचे और मैं रो दूँ। तो बस यहाँ पे वही हो रखा था और <clears throat> मैं तेल लगा रही थी, मेरे हाथ भी दर्द होने लग गए थे और वो टेस्ट करा रहे थे, MEHAI को देख रहे थे कि टेस्ट सही है क्या नमक मिर्च का।
तो बस फिर मैंने उसके बाल बाल बनाए और उसने मैंने उसको बोला कि थोड़ा सा आगे कर दो, अभी खाना नहीं है, मैं पहले तेल लगा दूँ, चोटी कर दूँ, फिर खाना, क्योंकि फिर इसमें ना बाल गिर जाते ना, इस वजह से। तो फिर मैंने धीरे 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 उसको सुलझाए और इतने उलझे हुए बाल थे ना कि मुझे लास्ट में सहारा ही लेना पड़ा कमर का और फिर मैं पीछे आराम से सहारा लेके फिर बाल सुलझा रही थी क्योंकि हाथ भी दर्द करने लग गए थे और कमर भी दर्द करने लग गई थी। लेकिन वो ये ना इतनी गर्मी है तो बच्ची परेशान हो जाती है इस वजह से। ऐसे इसके पापा भी कर देते अगर मैं कहती तो, पर वो फिर टेम्परेली सा ही कुछ कर पाते। अब मैंने ऐसा कर दिया तो ये कि जब तक दोबारा सिर धोऊँगी ना तब तक इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस सिंपल सी चोटी करते ही काम निकल जाएगा। और ये बिल्कुल टाइट चोटी करवानी होती है इसको। तो बस यही मैंने MEHAI की चोटी कर दी थी और उसके बाद में ना मैं नहा के तो आई गई थी, तो उसके बाद में फिर मैंने सोचा कि चलो बैठे बैठे मैं अपनी चोटी भी कर ही लेती हूँ, क्योंकि तेल तो भी मैंने सिर धोया था ना, तो फिर कोमल मैम आ गए थे मिलने के लिए। वो आए नहीं थे इतने टाइम से, उनका आना हुआ ही नहीं था। तो मैंने जिस दिन सिर धोया वो उसी दिन आ गए थे मिलने। तो फिर मैंने कहा कि आप मेरे को तेल भी लगा दो, तो वो तेल लगा गए थे, क्योंकि मैं हाथ वाथ ऊपर करती हूँ फिर हाथ में दर्द, अभी इतनी हिम्मत नहीं है ना, वीकनेस तो रहती है, तो बस उसी वजह से तो उन्होंने तेल वगैरह लगा दिया था। फिर मैंने बाल सुलझा के ही छोड़ दिए थे, जूड़ा बना के, चोटी वगैरह नहीं करी थी। फिर अभी जब मैं हाई की चोटी करी ना तो मुझे लगा कि चलो ठीक है अपनी भी चोटी कर ही लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा चल जाएगी। इतनी गर्मी में ना खुले बाल और ऐसे अच्छे नहीं लगते, मतलब अच्छे तो लगते हैं लेकिन सुहाते नहीं हैं। यूँ लगता है कि बस छोटे छोटे से हों और बस सिर के ऊपर हों, गर्दन पे नहीं टच हों। तो बस इसलिए ना मैंने मेरी भी चोटी कर ली थी। और इस बीच में MEHAI से मैंने मेरा चूड़ा भी मंगवा लिया था जो मुझे चेंज करके पहनना था। तो ये चूड़ा है ना, ये हम लोग अभी आपने देखा होगा मेरा दो तीन वीडियो पहले हम लोग हमारी कुल देवी के गए थे, तो वहाँ पंडित जी ने मुझे जब मैंने धोख वगैरह ली ना हमने, तो उन्होंने मुझे ये चूड़ा दिया था। तो मैंने तब भी सोचा था कि पहनती हूँ, फिर मैंने सोचा ठीक है कभी पहनूंगी, कुछ अच्छा दिन आएगा तब पहन लूँगी, या फिर मतलब कोई व्रत वगैरह में पहन लूँगी। ऐसा होता है ना चौथ वगैरह के व्रत आते हैं तो नए चूड़ा पहन लो, तो फिर मैंने सोचा तब पहनूंगी, बट फिर आज मुझे चेंज करना ही था तो मैंने सोचा कि चलो अभी पहन लेते हैं। ये लाख का है ना, तो फिर लाख वाले में यही होता है कि गर्मी के अंदर फिर इस ये पिघल जाएगा साइज़, इसकी टेढ़ी बाँकी हो जाएगी, इसीलिए। और आप देखो ना मेरे से ढंग से चला भी नहीं जा रहा क्योंकि मेरा इंजेक्शन बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है। और इधर फिर हम लोगों ने जब तक ये चोटी वोटी के काम किए थे ना, इतनी देर में MEHAI के पापा चावल और मतलब दाल वाल छोंक ली थी उन्होंने। चावल तो पहले ही बना लिए थे, बट इसी टाइम पीरियड में उन्होंने दाल भी अच्छे से छौंक छाँक ली और सबसे पहले मेरे को खाना ला के दे दिया था। MEHAI नीचे बैठ के खा ही रही थी क्योंकि उसकी भी अब हैबिट नहीं रही ना ऊपर बैठ के खाने की, वो भी नीचे बैठ के खाना खाती है क्योंकि हम सब यहीं बैठ के खाते हैं गर्मियों में नीचे बैठ के आराम से, बट अभी मैं बैठ नहीं सकती इसलिए। और मैं यहीं बैठ गई थी।
नीचे, क्योंकि सामने टीवी होता है तो उसको इजीली दिख जाता है ना, एकदम सामने से टीवी इसलिए। तो फिर बस यहाँ मैं खा रही थी और हस्बैंड ना बहुत सारा घी डाल रहे थे, बोले आज रोटी तो बनाई नहीं है, वरना तो रोटी में डाल के खिला देते हैं मुझे घी। तो आज दाल चावल थे तो उन्होंने इसी के अंदर घी डाल दिया था। और MEHAI का भी करेक्शन हो नहीं रहा था, कभी नमक ज़्यादा तेज़ मिर्ची कम ऐसे लग रहा था। और ये मैं आपको दिखा रही थी इसके अंदर दालचीनी कि जो चावल बनाते हैं ना ये तो उसमें मतलब वाइट चावल में भी ये ना लौंग और दालचीनी डाल के अच्छे से बनाते हैं ऐसे। <laughs> हम लोग तो बस मैं तो यूँ ही ठीक है, अगर कोई गेस्ट आता है या स्पेशली बनाना है ना तो ही डालती हूँ, वरना डेली यूज़ में तो मैं ऐसे ही चावल को पानी डाल के बॉईल कर लेती हूँ, इतना ताम झाम नहीं करती। और फिर इन्होंने मुझे प्याज भी कट करके ला दिए थे, क्योंकि अभी खीरे वगैरह तो ये मुझे खाने देते नहीं, कहते हैं कि गैस की प्रॉब्लम हो जाएगी और सही नहीं है। मतलब डॉक्टर ने फ्रूट्स वगैरह के लिए मना किया ना तो ये टमाटर, खीरे ये सब भी नहीं खाने देते मुझे। तो मैं प्याज ही खाती हूँ, बोले प्याज सही है। साथ में वो अपना भी खाना लेके आ रहे थे कि मैं भी यहीं आ जाता हूँ, साथ में बैठ के खाएँगे। तो बस आज का हमारा जो लंच था ना वो ऐसा ही था, हल्का फुल्का सा। तो Sunday है तो मतलब आप ये देख लो कि पूरे वीक का हम लोग को मैनेजमेंट ऐसा ही करना था कि पूरे वीक में मुझे ऐसा नहीं लगे कि घर की साफ़ सफाई करनी है या और कुछ। अब डेली का खाना तो ये बना के चले जाते हैं ऑफिस और साफ़ सफाई Sunday को इन्होंने मिल के कर ली थी तो काम चल गया था। और अभी हम दोनों डिस्कशन कर रहे थे जो अभी नई सीरीज़ आई है पंचायत उसके लिए। तो मेरा फ़र्स्ट पार्ट तो मैंने बहुत पहले देख लिया था, इन्होंने नहीं देखा था। फिर जब ये थर्ड पार्ट आया पंचायत का, तब इन्होंने तीनों पार्ट एक साथ देखे हैं और फिर मैंने अब सेकंड पार्ट स्टार्ट किया है। तो बस हम उसी की डिस्कशन कर रहे थे और MEHAI के साथ ही बीच बीच में करते रहते हैं कॉमेडी। तो बस ये हमारा लंच कंप्लीट हो गया था। तो लंच के बाद में मेरी दवाई वगैरह का टाइम हो गया था। तो अभी मेरा है ना, अब आज से स्टार्ट हुआ है। पहले मेरी दवाइयाँ चल रही थी तो वो सारी कंप्लीट हो गई। अब ये एक महीने की मेरी दवाई है जो आयरन की है तो ये मैं लूँगी एक महीने। मतलब इसमें बी विटामिन बी ट्वेल्व वगैरह और वो सब है तो ये मेरे लिए ठंडा पानी ले आए थे। पहले खुद की बोतल ले आए थे गलती से तो फिर वापस गए और नॉर्मल पानी लेके आए थे। और यहाँ MEHAI मुझे कह रही थी कि मैं थोड़ी देर में नहा लूँ, क्या अभी नहीं नहाना। तो मैंने कहा ठीक है तो बस वो खुश हो गई थी क्योंकि मैंने पहले उसके तेल वेल लगा दिया था ताकि नहाए तब गर्दन का जो भी तेल हो ना वो उतर जाए। और यहाँ मैं दवाई ले रही थी और मैं, मुझे दवाई लेना है ना बहुत गंदा लगता है, बहुत मुश्किल से मैं लेती हूँ। और इन्होंने मुझे कहा कि एक बार और पानी पियो, दवाई के साथ दो बार पीना चाहिए। तो मैंने जैसे ही दूसरी बार पानी पिया ना तो इन्होंने मेरे मुँह में मतलब बोतल ऐसे मार दी ना, पानी निकल जाए इसलिए। तो बस MEHAI और मतलब इनको यही चाहिए दोनों को मजाक मस्ती सारे दिन। फिर दवाई लेने के बाद में मतलब दिन में थोड़ा सिर्फ मैं दो ही चक्कर काटती हूँ खाना खाने के जस्ट बाद में, क्योंकि ज़्यादा देर तो मेरे को चला भी नहीं जाता पैरों से भी और।
साथ ही साथ में मुझे बैक पेन की प्रॉब्लम भी है, इसलिए तो मैंने गिन के ही दो चक्कर काटती हूँ और फिर थोड़ी देर हम लोगों ने रेस्ट किया। यहाँ इन्होंने शेविंग करी और ये रेडी हो गए जाने के लिए, क्योंकि Sunday है तो शाम को थोड़ा सा बाहर जाएँगे, शायद ससुराल साइड जाके आएँगे, मिल के आएँगे। दीदी वगैरह भी बीमार हो रहे हैं तो इस वजह से बोल रहे थे कि उधर भी जाके आऊँगा, क्योंकि मैं भी नहीं जा पा रही अभी। तो फिर घूमने गए थे वो तो वहाँ से आए थे तो फिर बोले बीमार हो रहे हैं तो मैं मिल ही आता हूँ, फिर बाद में कभी चल लेंगे तो सब मिल लेंगे। बट फिर अभी ये पता नहीं गए हैं, नहीं गए हैं, उधर गए हैं। फिर मैं आ गई थी थोड़ी देर रेस्ट करके किचन में, क्योंकि मैंने आके किचन की कंडीशन देखी ना तो <laughs> मुझे लगा कि थोड़ा सा सेट कर देती हूँ, क्योंकि पहले ना हम लोग फूड प्रोसेसर यूज़ नहीं कर रहे थे, क्योंकि मैं हाथ से आटा लगा लेती थी। लेकिन अभी इनको भी दिक्कत होती है, थोड़ा जेंट्स का होता ही है ना आइडिया नहीं बैठता कि कितना आटा लगाना है, क्या है। और फिर मैं भी अब नहीं लगा पाऊँगी लंबे टाइम तक आटा, क्योंकि हाथ पे ज़ोर पड़ता है इसलिए। तो फिर मैं यहाँ पे थोड़ा सा है ना ऐसे स्टेबल कर रही थी, क्योंकि किचन बहुत ज़्यादा छोटी है ना तो मैं ऐसे मैनेज करने की कोशिश कर रही थी कि कैसे जैसे उनको थोड़ा सा इजी हो जाए मतलब है ना, क्योंकि पहले थोड़ी पता था ये सब तो मैंने मेरे हिसाब से इसको सेट कर रखा था। और अब एकदम से फिर उनका है कि वो मैनेज कर रहे हैं, वो खाना वाना बना रहे हैं तो उनको क्या स्पेस नहीं मिलता। अब जेंट्स में है ना काम तो कर लेते हैं, पर इतना आइडिया नहीं होता ना कि सामान इधर रखना है उधर रखना है, कि थोड़ा सा स्पेस बना लें, वो नहीं हो पाता। तो बस फिर मैं यही सोच रही थी कि पूरे घर की सफाई तो उन्होंने कर दी, तो पट्टी पट्टी में थोड़ा सा उनकी हेल्प कर देती हूँ, क्लीन कर देती हूँ, ताकि वो फिर आगे तो वही है ना कि मैनेज कर लेते हैं, थोड़ा सा साफ़ करा हुआ मिलता है तो इतनी दिक्कत नहीं होती। तो मैं क्या सिर्फ पट्टी पट्टी साफ़ कर रही हूँ, बाकी बर्तन वगैरह कुछ भी नहीं कर रही हूँ। और पट्टी भी साफ़ नहीं कर रही, मैं सिर्फ ऐसे ही अरेंज कर रही हूँ कि इधर का सामान उधर। तो उस तरफ फूड प्रोसेसर रखा है ना, तो वो बस ऐसे ही रख ही दिया था। और यहाँ देखो आपको दिख रहा है ना, मैं मतलब काम करते हुए बहुत ज़्यादा झुक नहीं रही, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी कमर में भी दर्द होगा और जो इंजेक्शन वाला पेन है वो तो चल ही रहा है दो दिन से साथ के साथ। तो बस यही है। और यहाँ पे मैंने गैस को पहले पोछे से पोंछ दिया था और उसके बाद में एक है ना पुरानी जो होती है ना इनर बनियान, आप बच्चों की ले लो, मैंने तो इनकी ले रखी है, तो वो मतलब पुरानी नहीं है, वो फट गई थी, जल गई थी मतलब प्रेस से, तो फिर मैंने उसको किचन में यूज़ कर लिया था। तो बस यही है कि उससे बहुत अच्छे से ना साफ़ हो जाता है जो गैस होता है ना, वो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो बस मैं यहाँ साथ के साथ हल्के हाथ से ना लगा रही थी। और जो मेरा सीधा वाला आता है ना जिसमें कैनुला लगा था, तो उसको मैं बहुत ऐसे ध्यान से कि मुझे ज़्यादा जोड़ नहीं पड़े उस पर, तो मैं उससे काम कम कर रही थी और मेरे जो उल्टा हाथ है ना उससे ज़्यादा काम कर रही थी। तो देखो मेरा करंट भी है ना इसी हाथ में आया था, और अभी कैनुला के भी इसी के अंदर हुआ है तो मैं बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाह रही थी कि मेरा मतलब सिर दर्द तो रहता ही है और अभी कमर में, पैर में भी दर्द है और पता चले हाथ में भी हो जाए तो बस पसीने वगैरह आ रहे थे। और मैं ना यहाँ इसको अलग अलग तरीके से अरेंज करके देख रही थी कि कौन सा सही रहेगा, उनके लिए कौन सा सेट रहेगा। तो बस मैं यहाँ चीज़ें इधर उधर करके देख रही थी कि उनके लिए इजी भी हो, उनको चीज़ें सामने दिख भी जाए, क्योंकि फिर उनको ऐसे तो वो काम सारा कर लेते हैं, पर अगर कुछ मिलता करता नहीं है ना तो फिर वो वहीं काम को छोड़ देते हैं, फिर उनके बस की नहीं है। <laughs> तो बस मैं वही मैनेज करके रख रही थी, क्योंकि थोड़ा बहुत तो ऑलरेडी था बिखरा हुआ, थोड़ा बहुत इन्होंने आगे पीछे कर दिया था। तो बस मैंने इसको पूरा सेट कर दिया। तो देखो बर्तन मैंने धोए नहीं और ये एक आइस पैड रखा था क्योंकि मैं सेक करती हूँ ना इसलिए। और साइड में ये एक बास्केट सी है तो उसके अंदर जितने भी पानी के ना, हमें शाम को पानी वानी भरते हैं, फ्रिज की बॉटल्स वगैरह वो इकट्ठी करके रख लेते हैं। और यहाँ पे ये जो गैस है ना, गैस चूल्हा, वो मैंने साइड के अंदर कर दिया है। तो उनको थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा पट्टी पे काम करने के लिए। और ये मेरे ऑर्गेनाइज़र हैं दो तो इसमें नीचे तो मैंने ये रख रखे हैं घी का और इलायची वगैरह कूटने का वो सब, ऊपर ऑयल वगैरह रख रखे हैं। और ये दो मसाले के बॉक्स रखे हैं, इसमें नीचे गरम मसाले हैं साबुत और ऊपर यही जो सब्ज़ी के मसाले होते हैं ना, नमक मिर्च वगैरह ये। साइड के अंदर एक टोकरी में मैंने उनके लिए जो कपड़े होते हैं ना, किचन टॉवल, वो रखे हुए हैं, क्योंकि वो फिर एकदम से पूछते हैं कहाँ है कहाँ है। नीचे रखती थी मैं वैसे तो, बट मैं तो ले लेती थी, तो इनको दिखते नहीं है इसलिए। और यहाँ साइड के अंदर फिर मैंने चाय चीनी के डब्बे और नमक और सब इधर साइड में लगा दिए। फूड प्रोसेसर भी यहीं लगा दिया क्योंकि स्विच यहीं है। और ये जो ऊपर का दिख रहा है ना, इसको मैंने बिल्कुल भी नहीं छेड़ा है। और घड़ा भी खाली था इसलिए मैंने इधर उधर उसको कर लिया है। बाकी बस मैंने ये ऊपर ऊपर से इतना सा ही साफ़ किया है और बाकी कुछ नहीं किया, क्योंकि पॉसिबल नहीं है ना अभी इतना मेरे से मैं एक साथ काम करूँ फिर दर्द हो जाए इसलिए। तो फिर मैंने थोड़ा सा रेस्ट किया और MEHAI है ना काफ़ी टाइम से ज़िद कर रही थी कि मुझे जो JELLY है वो बना के खिलाओ, क्योंकि मेरे पास बॉक्स लाया हुआ रखा था। मैंने सोचा था कभी फ़लूदा बनाएंगे तब यूज़ करूँगी, बट मैंने कभी बनाया नहीं, तो इसका यूज़ नहीं आया। और ये जब भी इसको देखती तो कहती मम्मी प्लीज़ बनाओ बनाओ। तो फिर मैंने ये थोड़ा सा यहाँ पर फ़लूदा ही बना रही थी, मतलब फ़लूदा तो क्या JELLY बना रही थी। तो मैं इसमें भी देखो मैं ना मेरे एक ही हाथ जिस हाथ में जो कैनुला लगा था ना, मतलब सीधा हाथ, वो यूज़ नहीं कर रही हूँ, उल्टे हाथ से कर रही हूँ, क्योंकि इसमें प्रेशर देना पड़ रहा है तो उल्टा हाथ भी इतना काम नहीं करता, क्योंकि सीधा हाथ से ही काम करते हैं ना इसलिए। तो इसमें ना लम्स से बन गए थे क्या, या फिर हो सकता है बने हुए ही आते हों, तो मैं उसको सेट कर रही थी, क्योंकि ये ना काफ़ी टाइम हो गया था, अब कुछ तीन चार महीने बाद में ये एक्सपायर भी होने वाला था। तो मैंने सोचा इसकी एक्सपायरी डेट आए उससे पहले इसको अच्छे से यूज़ कर लेते हैं।
तो बस यहाँ पे मैं MEHAI ke लिए, क्योंकि MEHAI जब भी इसको देखती है कहती है मम्मी कब बनाओगे कब बनाओगे, फिर अभी तो वैसे करने लगे मम्मी आप सही हो जाओ फिर बनाना। और वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी कि भाई मम्मी ऐसा कुछ बनाएंगी मैं देखूंगी। <laughs> और मुझे बार बार बॉक्स दे के जा रही थी कि मम्मी आप इस पे ना देख लो कैसे बनाते हैं, आपने कभी बनाया तो होगा नहीं तो आपको तो पता नहीं होगा ना कैसे बनाते हैं। तो बस, और सच है मैंने देखो पहले कभी बनाया भी नहीं था, तो मैं भी थोड़ा सा देख के बना रही थी, प्रोसेस पता था बट वो ये कि कभी ट्राई नहीं किया था, बनाया नहीं था। तो फिर ये यहाँ पे हमने इनके लिए बहुत सारे रक्त बीज <laughs> जो होते हैं ना बर्तन, वो इकट्ठे कर दिए। कहते हैं बर्तन तो रक्त बीज होते हैं, आप कितने ही धो और इकट्ठे हो जाते हैं। तो बस यहाँ बहुत सारे बर्तन हमने इनके लिए इकट्ठे कर दिए थे। और उसके बाद में एक डेढ़ घंटे तक मैंने इसको रेस्ट पे करने को दिया था, तो फिर ये बिल्कुल जम गया था और MEHAI <laughs> को बड़े मज़े आ रहे थे। तो हमने, मैंने इसको कट करके दिखाया, क्योंकि ये जैसा टीवी वगैरह में दिखाते हैं ना बिल्कुल वैसा, और मैं भी चेक कर रही थी कि बन गया क्या। तो बस हम लोग ऐसे कट करके देख रहे थे। फिर MEHAI ने कहा कि मम्मी मैं भी करूँ, तो उसने भी ऐसे ट्राई कर लिया था, तो अच्छा हो गया था, मतलब अच्छे से बन गई थी JELLY। तो फिर मैंने उसको कहा कि चलो ठीक है, अब इसको हम फ्रिज में रख देते हैं थोड़े टाइम के लिए, घंटे भर के लिए, ठंडी हो जाएगी तो फिर तुम ट्राई कर लेना। तो अभी फिर हम लोगों ने इसको फ्रिज में रखा। मतलब MEHAI को यूँ बिल्कुल यूँ था कि मैं बनाऊँ, मैं करूँ, मुझे सिखा दो ताकि नेक्स्ट टाइम मैं ही बना लूँ। फिर एक घंटे बाद में जब ये ठंडी हो गई थी ना, हमने फ्रीज़र में रखा था तो ये जल्दी ठंडी हो गई थी। तो फिर मैंने MEHAI को बहुत सारी निकाल के दी कि भाई खाएगी, इतने दिन से कर रही है तो। और MEHAI का ये था कि मम्मी सारी एक साथ मत दो, और जब इसने खाया ना तो इसको ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। मतलब इसका कहना ये था कि खाने के बाद तो अच्छी लगी थी, लेकिन खा रहे थे उस टाइम अच्छी नहीं लगी। तो बस ऐसा ही था कि हमारी पूरी मेहनत ख़राब हो गई। और ये मेरी मेहंदी और चूड़ियाँ।